नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों गवर्नमेंट के द्वारा एक नया स्कीम को लॉन्च किया गया है, national family benefit scheme. तो इस स्कीम का कैसे आपको बेनिफिट मिलेगा, इस स्कीम में हम किस प्रकार से अप्लाई कर सकते हैं, इसका क्या प्रोसेस है, किसको मिलेगा किसको नहीं मिलेगा, सब कुछ इस वीडियो में कंप्लीट बतलाने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों उसके लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है माई स्कीम, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। भारत सरकार के ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। तो सबसे पहले इस प्रकार से नीचे चले आना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है 231 स्कीम्स, इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके अंदर जितना भी सर्विस को ऐड किया गया है इस प्रकार से लिस्ट यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो सबसे पहले क्या करना है, इस प्रकार से नीचे चले आना है और जैसे आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे एक स्कीम देखने के लिए मिल जाता है, national family benefit scheme. तो और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है मोर डिटेल्स, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाता है और यहाँ पे एक छोटा सा एलिजिबिलिटी चेक करने के ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पे आपको चेक कर लेना है कि इस स्कीम के लिए हम एलिजिबल हैं या नहीं है। तो चेक करने के लिए आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे जो आपसे पूछा गया है इसका आंसर दे देना है। तो चलिए इस प्रकार से हम इसका आंसर यहाँ पे हम दे देते हैं। उसके बाद यहाँ पे दिख जाता है सबमिट, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अगर इस स्कीम के लिए अगर आप एलिजिबल होंगे तो इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे देखिए इस स्कीम के बारे में कुछ डिटेल्स यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे देखिए डिटेल्स में बताया गया है कि एम ओ आर डी द्वारा अम्ब्रेला योजना राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम एन एस ए पी के तहत एक परिवार कल्याण योजना, इस योजना में मुख्य कमाने वाले व्यक्ति की मृत्यु के कारण की परवाह किए बिना शोक संतप्त परिवारों को वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। परिवार हित लाभ का भुगतान मृतक गरीब के परिवार के ऐसे जीवित सदस्य को किया जाएगा जो स्थानीय जांच के बाद परिवार का मुखिया पाया जाता है। ऐसे कमाऊ सदस्य की मृत्यु तब हुई हो जब उसकी आयु 18 वर्ष से अधिक और 60 वर्ष से कम हो।
तो इसका कहने का मतलब यही है कि अगर आप गरीबी रेखा से नीचे आते हैं और अगर आप फैमिली चलाने वाले मुखिया हैं और मुखिया का मृत्यु हो जाता है तो उनको फैमिली को बेनिफिट मिलने वाला है। कितना बेनिफिट मिलने वाला है उसके लिए यहाँ पे दिख जाता है फायदे। फायदे के ऑप्शन पे जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, फायदे के बारे में बताया गया है। मृतक परिवार के परिवार के ऐसे जीवित सदस्य को एक मुफ्त सहायता के रूप में दो लाख दिया जाएगा जो स्थानीय जांच के बाद घर का मुखिया पाया जाता है। और यहाँ पे देखिए बताया गया है कि परिवार में कमाऊ सदस्य की मृत्यु के प्रत्येक मामले में सहायता दी जाएगी। यानी कहने का मतलब यही है कि फैमिली चलाने वाले मुखिया की अगर मृत्यु हो जाता है तो उनको दिया जाएगा, यानी जो फैमिली है उनको दिया जाएगा दो लाख रुपया। अब पात्रता यहाँ पे सबसे पहले आपको चेक कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए पात्रता में बताया गया है कि आवेदक भारत का नागरिक होना चाहिए, आवेदक का परिवार गरीबी रेखा से नीचे बीपीएल होना चाहिए, आवेदक के परिवार के प्राथमिक कमाऊ सदस्य की मृत्यु हो गई होगी। चौथा में बताया गया है कि मृत ब्रेड विनर की आयु 18 वर्ष से अधिक और 60 वर्ष से कम होनी चाहिए। पांचवा में बताया गया है कि आवेदक परिवार का उत्तराधिकारी प्राथमिक कमाने वाला होना चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं कि आवेदन आपको कैसे करना है, आवेदन करने का प्रक्रिया क्या है। तो आवेदन प्रक्रिया यहाँ पे दिख जाता है, जैसे इस पे हम क्लिक करते हैं तो आवेदन लिया जाता है सिर्फ ऑफलाइन। ऑफलाइन का यहाँ पे देखिए तरीका बताया गया है। तो आवेदन करने के लिए पहला स्टेप में बताया गया है कि पृष्ठ संख्या सैंतालीस में दिए गए आवेदन पत्र को प्रिंट कर लें। तो प्रिंट करने के लिए आपको यहाँ पे देखिए एक लिंक देखने के लिए मिल जाता है, इसे कॉपी कर लेना है और क्रोम ब्राउजर में इस प्रकार से ओपन कर लेना है और इस प्रकार से फॉर्म यहाँ पे डाउनलोड हो जाता है। तो चलिए इस प्रकार से हम डाउनलोड कर लेते हैं और यहाँ पे देखिए कितना पेज का डाउनलोड हुआ है, छप्पन पेज का पीडीएफ डाउनलोड हुआ है। तो सैंतालीस पेज वाला आपको क्या करना है, प्रिंट निकलवा लेना है। और आवेदन पत्र जिला समाज कल्याण अधिकारी या तहसील समाज कल्याण अधिकारी के पास निःशुल्क उपलब्ध है। दूसरा स्टेप में यहाँ पे बताया गया तो यहाँ पर आकर सही तरीके से रीडिंग कर लेना है। अब यहाँ पे देखना है कि डॉक्यूमेंट क्या-क्या लगने वाला है। तो जैसे हम डॉक्यूमेंट के ऑप्शन पे क्लिक क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कि मृतक कमाने वाले से संबंधित दस्तावेज। तो पहला हम बताया गया कि मृत प्रमाण पत्र होना चाहिए, सबूत की पहचान होना चाहिए, पते का प्रमाण होना चाहिए, परिवार का बीपीएल कार्ड या राशन कार्ड होना चाहिए, परिवार आईडी या सदस्य आईडी होना चाहिए और सहायता प्रदान करने के लिए परिवार के सदस्य के संबंधित दस्तावेज क्या-क्या होना चाहिए। तो पहला में बताया गया कि सबूत की पहचान, पते का प्रमाण, उम्र का सबूत, परिवार आईडी या सदस्य आईडी, आधार से जुड़े बैंक खाते, डाकघर के खाते का विवरण, पासपोर्ट साइज का फोटो, ये सारा चीज होना चाहिए। तो फिर आप इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। तो ऐसा कोई अगर व्यक्ति है तो इस प्रकार से बेनिफिट उठा सकता है।